नमस्कार आप देख रही हैं। एलार भारत बिलकुल नए तेवर और नए अंदाज में। पद्यात्रा कर रही हैं। और लगातार उनके निशाने पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से लेकर एंदिये के नेता भी आज सहरसा में उन्होंने बहुत चौकाने वाली बातें। इसके साथ उन्होंने कहा कि एक तरफ जहां कॉंग्रेस में तूट का डर है, तो दूसरी तरफ बिहार के सताधारी गट बंधन एंदिये में भी सब कुछ ठीक ठाक नहीं चल रही है। इसी बीच प्रशांत किशोर नीतीश कुमार पर हमला करते हुए कहा कि बिहार में कोई भी खेल हो जाए आपको शायद जानकारी हो कि बिहार में। 2012 के बाद यहां नीतीश का चंठा से सात्वा प्रयोग है केंद्र में चाहे यूपिये की सरकार हो या प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी की सरकार हो बिहार में नीतीश कुमार चाहे महाक्त बंधन के साथ रहे या अकेले रहे या फिर भाजपा के साथ रहे इससे बिहार में क 2012 के बाद अभी मैंने आपको गिनवाया ये 6-7 सरकार का प्रयास है. क्या फ़रक पड़ गया? चाहे केंदर में UPA की सरकार हो या केंदर में अभी मोधी जी की सरकार है? बिहार में चाहे नितिश कुमार महागरबंदन के साथ रहें, अकेले रहें या भाजपा के साथ रहें? बच्चों के पढ़ाई की बेवस्था तो हुई नहीं, बिहार में चीनी मिल तो चालू हुए नहीं, बिहार में लोगों को रोजगार मिला नहीं, पलायन थमा नहीं, तो किसी की भी सरकार बन जाए, किसी भी फर्मेशन में आ जाए, किसी तरह का खेला हो जाए, यहां परिव इसके साथ उन्होंने साफ कर दिया कि बिहार के लोगों को रोजगार तो नहीं मिला बिहार के लोग आज भी प्लान के लिए मजबूर हैं। हमले का जवाब खेला करने वाले भाजपा जद्यू के लोग किस लहजे में और किस तरीके से देते हैं। फिलहान अगर आपने हमारे चैनल एलार भारत को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिये देखते रहे एलार भारत नमस्कार।